एक्रसाइस 21 भी चल रही दिया हमारी इसमें कोश्चन नंबर 6 से किया दा हमने कोश्चन नंबर 7 आता है हमारा कोश्चन नंबर 7 में देखते हैं क्या बोल रहा है कोश्चन नंबर 7 बोल रहा है एक रेक्टेंगुलर वोटर टैंक मीजर्स 80 cm इन्टो 60 cm इसको फिल करना है जिसका अरिया लिए 1.5 मीटर सेंटिमीटर स्क्राइबन किया तो टो इस में वोटर इन वार्जी से इमर्ज होता है वह 3.2 मीटर पर सेंद की स्पीड से इमर्जिम होता है इसमें मिन्स कि वन सेकिंड में वो 3.2 मीटर के एक्वल जो लेंग्थ होगी किसकी पाइप यह उतना वॉटर इसमें डाल देगा ठीक है तो अब अब इसे हमें करना है क्या करा है कि तो सब्सक्षाइब करनि में को तो किटना क्लमें करने के सब्सक्राइब करेंगे उससे йौरक तरहें तो यहां पर अगर हम इसे रेक्टेंगुलर ले रहे हैं अगर हम यहां पर इसको रेक्टेंगुलर ले रहे हैं यहां पर हम इसको अगर हम रेक्टेंगुलर ले रहे हैं कुछ इस टाइप से यह कितना होगा हमारा रेक्टेंगुलर पोक्स की यहां पर क्या दिया हमें के इक वलग देना आया तो वोल्यम ऑफ कन्टेवर बोल्यम ऑफ कंटेवर ऑफ डी किसकि और배 shot 大म curated और पाईब तो स्वीट्रां जीटना स्वीट्सक्रवा किसमें और सिर्चा और लेंधिन वन आप ये न्डेवाइज पाईट्ट बोल्यम पाई़ हो मुर्ट्सि bu तो सेक्षन इंटू लेंद किसकी लेंद लेंगे हैं कितनी लेंद हैं हम लेट कर लेते हैं यहां पर अगसे में सोल्ट करते हैं तो 16 16 to 80 divided by 1.5 यह 1.5 है हमारा 1.5 equals to L. पॉइंट आएंगे उपर 10 आजाएगा पॉइंट आएंगे उपर 10 आजाएगा 15 से कैंसे कर देंगे 15 फोर्जा अब इनको मल्टिप्लाई कर लेते हैं कितना आजाएगा फॉर सिक्षर 24 24 240 और यह 800 equals to L इतनी लेंद आजाएगी हमारी अब अगर हम इसे लेंद को किसमें अभी तो सेंटीमीटर मारी है अगर हम इसको किसमें चेंज कर लें अगर अगर हम इसको सेंटीमीटर से मीटर में चेंज कर लें तो हंड़ाइट से डिवाइट करेंगे तो मीटर मा जाएगी लेंथ हमारी दिया जाएगी इतनी लेंथ होने चाहिए इतनी लेंथ अगर पाइप की होगी तो ये इसको कम्प्लेटली फिल कर देगा तो इसको कितना टाइम लगेगा टाइम लगाएंगे हम क्या डिस्टेंस अपॉन स्पीड तो डिस्टेंस कितना है इस पूरे पाइप का डिस्टेंस होगा इस पीड है कितनी 3.2 मीटर पर सेकेंड तो ये भी हमने मीटर में कर लिया है तो पॉइंट आएंगे उपर टैन आ जाएगा अब इसको कैंसिल कर लेते हैं काई देट हो हमाराओ तल फॉर सर्चिनटी में चेंज कर लेंगे तो क्या कर लेंगे six tai सय डिवड कर सकते इसको सिक्सी बीवाइट करें इसको जिऊ लिए सिक्ष टैंज इससे एतना जाएक तो हम कह सकते हैं 600 सेकिंड या फिर कह सकते हैं kita मिन इसका आंसर होगा सिंपल कॉस्टन था बिल्कुल आप को मैंड में रखते होग पॉस्टन को इसी टाइट से करना रहे हैं यह कंटेरर वाले कोशन आते हैं हमारे तो question number eight देखते हैं हम हम question number eight देखते हैं question number eight में क्या बोल रहा है यह question number eight में कहा रहा है कि a rectangular cardboard seat a rectangular cardboard seat as length 32 cm and breath कितना 26 cm एक rectangular क्या है हमारे एंड इसकी ब्रैथ हमें given किये कितनी 26 cm अब क्या खेरा है इस में question में आगे squares each of sides 3 cm are cut from the corners of the seats इसके corner से आपको 4 squares cut कर लेने हैं इस type से 4 squares cut कर लेने हैं 4 square cuts कर लेने जिसकी sides क्या है 3 cm कितना है 3 cm यह 3 cm ठीक है यह 3 cm 3 cm के squares cut कर लेने हैं आपको यह 3 cm 3 cm के squares cut कर लेने हैं ठीक है अभी क्या रहा है कि are cuts from the corners of the seat and sides are folded to make into a rectangular containers अब इन्हें हटा दो यहां से यह वाले portion हटा दो तो यह कुछ इस type से दिखने लगेगा आपको यह कुछ इस type से दिखना लगेगा आपको यह फिगर जो आपको कुछ इस type से दिखने लगेगी यहां पर कुछ इस type से और कह रहा है कि इसको क्या कर देना आपको इनको को फोल्ड कर देना की कि यहां पर इसाइब से बॉक्स बन जाएगा हुमारा इसे टाइब से बोक्स से,"ु कॉस बन जाएगा हमारा कंटेनर बन जाएगा यह इस टाइब से यह इस टाइब से हमारा box ready हो जाएगा अब हमें देखना है कि इसकी box की length rate and heights क्या होंगी तो हमें यह 32 है अगर 32 है अगर 32 यह 32 है और थिरी दर से minus किया हमने थिरी दर से minus किया तो इधर कितना बचेगा यहांपर यहांपर कितना बचेगा यह 6 minus करदोगे 32 में से तो बचेगा 26 ठीक है यह 26 हो जाएगा जैसे 26 है यह 26 हो जाएगा हमारा एंड यह अगर हमारा 26 है तो इसमें से 3 दर से 3 दर से 6 माइनस कर देंगे तो यह 20 बचेगा हमारा यह 20 बचेगा यह 20 है तो यह भी 20 हो जाएगा हमारा ये भी 20 हो जाएगा तो सिंपल यह हमारा कितना हो रहा है जाड़ 26 हो रहा है ईह 26 cmde रहा थे इव खालनों कि सेन्टीमीटर पूल हुझ त्वटी है तिते जाएगा ठीक और यह तरह हमारा कितना है 20thenels यह हमारा 20 cm भंन रहा है कि ह् हमाररा pure 20 cm और यह हाइट कितने हो जाएगे हमारी 3 cm मीटर हाइट हो जाएगे अब क्या करना है इसमें इसमें कह रहा है कि find the capacity of the container form इस container की capacity आपको बताने है simple तो आपको volume बताना इसका तो volume of container कितने हो जाएगा volume of container कितने हो जाएगी length into breath into height length breath height कितनी लेंगे 26 into 20 into 3 multiply करेंगे 26 इन दोनों को multiply करेंगे 60 इसको multiply करेंगे 6 624 2 carry 66 36 sorry 66 36 3 carry 6 212 3 15 1560 cm cube यह हो जाएगी इसकी capacity तो simple question था है question number 8 था हमारा ठीक है बस इसको सोड़ा सा समझना था आपको इस टाइप से तो यह हो गया हमारा question number 8 question number 9 करते हैं हम question number 9 था हमारे पास क्या बोल रहा है कि swimming pool is 18 meter long and 8 meter wide it deeps its deeps and shallow ends are 2 meter and 1.2 meter respectively तो कुछ जो आपका पूल हो कुछ इस टाइप से हमारा जो पूल हो हमारा कुछ इस टाइप से है क्योंकि इसका एक shallow ends है और एक इसका deep ends है तो shallow end one point कितना है shallow end one point is it is deeps two meter and one point two meter to one point two meter and two meter यह के ends है हमारे पास अगर यह 8 meter wide अगर यह 8 meter wide और इसकी length कितनी है इसकी lens कुछ स्टाइब से है इसकी lens कि दिन है हमारी इसकी lens है हमारी कितनी 18 meter long है यह अगर यह 18 meter long है तो आपको इसकी क्या बताना है पाइंट the capacity of the pools तो यहां पर अगर हम इसकी capacity बताने तो हम इसका cross section क्या लेंगे यह सब्सक्राइब होगा इसका cross section होगा मतलब यह क्या है trapezium है इसकी जो volume होगी वो कैसे find कर सकते हैं इसका volume कैसे find करेंगे इसका area of cross section half sum of parallel side 1.2 plus 2 into height क्या लेंगे इसकी height लेंगे हम 8 और इसमें length multiply करेंगे length कितनी है 18 अब इसको solve कर लेना है तो यह दोने plus होगा कितना हो जाएंगे 3.2 हो जाएगा two six को कैसे कर लो four या फिर या फिर या फिर फोर्जा कितने हो जाएंगे यहां पर यह 72 कर सकते हो या फिर forces को multiply कर सकते हो आप force देखो 32 into 18 फोर्जा कितने होंगे 72 अब इसको multiply कर लो आप 72 into 32 कितना हो जाएगा 224 27 14 तीरी जागरेंगे 326 372 2140 यह आगा 323 यह आगे 230 जीरो पॉइंट फोर जाएगा क्योंकि एक डिट के बाद पॉइंट आएगा हमारा तो यह होगा इसकी कप कपैसिटी ठीक है यह कपैसिटी होगी मीटर क्यूब में ओके फ्रेंट्स यह गया कोश्चन नंबर 9 हमारा कोश्चन नंबर 10 देखते हैं अब हम कोश्चन नंबर 10 में देखो इस टाइब से फिगर की बन किया है इसकी वेल्यूज दिया है आपर यह 20 यह 20 कि बन किया है यह 30 कि बन किया है यह 30 कि बन किया है यह 30 कि बन किया है इसमें अब इसे दिहान से देखेंगे फिगर को थोड़ा सा यह 30 है तो यह भी 30 होगा हमारा यह भी 30 हो जाएगा और यह हमारा 40 की लेंद लीवन की है अब इसमें क्या रहा है कि फाइंड वॉल्यमेंड सर्पेस एरिया ओव दा विक्टरी स्टेंड है हमारा जिस पर हम खड़े होकर विक्टरी मतलब प्राइस लेते हैं तो यह हो गया हमारा अब इसको अब ध्यान से देखना इसके वॉल्यम कैसे हमारी यह वाला होगा यह वाली देखो यह वाली अगर हम इसको देखो इसको हम A, B, C, D, E, F, G, H, I, और J इस तरीके से ले लेते हैं तो अब इसमें देखो आप यह वाला C, E, F और J इसको देखो अगर आप तो इसकी लेंज कितनी होगी तो देखो यह 30 है यहां से पीछे 30 है तो यह वाला भी 30 होगा तो यह भी 30 होगा एंड यह 30 है तो यह भी 30 होगा तो इसकी लेंज कितनी होगी 60 ठीक है ब्रैथ आपको बता है यह 30 कि इवन किया इसकी लेंद और ब्रैथ 30 30 कि इवन किया तो इसका area of cross section क्या हो जाएगा area of cross section तो cross section का area हम find कर लेते हैं इसमें area of cross section क्या हो जाएगा देखो area of area of a b c d plus area of c e f j c e f j plus area of यह वाला जे या फिर i h g j i h g j यह वाला area ओके अब इंदीनों area को अगर हम find करते हैं प्रस करते हैं तो कितना होगा यह होगी length 16 to 30 16 to 30 plus यह वाला कितना होगा 30 to 30 30 to 30 तो कितना हो जाएगा हमारा 20 to 30 60 हो जाएगा मतलब 600 हो जाएगा यह कितना हो जाएगा 6 318 1800 हो जाएगा 9 3 3 9 900 हो जाएगा अभी प्लस कर लेंगे हम यह कितना हो जाएगा 9 6 115 115 100 कितने हो जाएगा 0030 का 1100 और 1500 कितने हो जाए हमारे 13 8 5 13 और यह वन कहरी तो 33 3300 सैंटिमीटर है मीटर है तो सैंटिमीटर मीटर कुछ भी नहीं यह तो इतना ही क्या होगा हमारा सेंटिमीटर है सेंटिमीटर इस पार इतना हो गया एंसकी कितना हो जाएगा तो पोल्यू में गया बाल लाइक थर्टी थूथाउजन सेंटीमीटर की यह इसका क्या होगा वोल्यम हो गया अब इसके सब्सक्राइब कर देते हैं तो इसका क्या जाएगा हमाने पास सब्सक्राइब सब्सक्राइब narrative फ्रंट वाला स्पेश कर लेंगे तो एरिया तो सर्फिस अरिया विक्ट्री तो यहां पर सर्फिस अर्विक्ट्री स्टैंड एक्स्क्लूडिंग डिक्रो सेक्षन क्या हो जाएगा है अब हमारा देखों क्या होगा हिसका पहलिमेटर निकालते हैं अब ऑले कि निचे का एरिय नहीं चैदा को नहीं हम ओलत को नहीं लेंगे स्का। लेंगे सिर्फ इनका फैरे हुआ जीए कि तेम इसमें टोरी 20 अधरी यह 20 plus 30 कि प्लस यह वाला कितना ओगा यह वाली लेंद कितनी होगी इसको देखो अगर यह total 20 है 20 है और यह total 60 है कितनी हो जाएगी 40 हुलेंगे इसे हम 40 intersections लेंगे plus इसे पिर हम 30 लेंगे यह perimeter लेंगे यह यह जब देखंदेski रहें लेंगे यह वाला 30 है इसे 30 लेंगे और इसको भी ले लिया तो इसमें नीचे का सर्फिस नहीं लेना है और इंटू में इसकी लेंथ 40 आप इसे एक्सक्रूडिंग क्रोस एक्सन लेकिन अभुन क्रोस एक्सन को पीछे भी सर्फिस खूगा तो इसका टोटल शर्पेस रिया कितना हुझा कितना हो अब फाइंड ही कर लिया था कितना था 3300 तो यह जाएगा 8400 प्लस यह कितना हो रहा है 6600 और प्लस कर देंगे इसमें तो कितना हो जाएगा 001001 और यह 15 तो यह आगा 15,000 cm2 यह करना था को पोस्चन नमबर 10 में तो ठीक है तो इसमें तो इसमें तो सब्सक्राइब कर लेना इसमें तो यह एक्सराइज हमारी कमप्लीट हो जाती है तो गाइस वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक से रों सब्सक्राइब करते रहें थैंक्स पर वोचिंग